आप सब वेलकम बैग टू माय चैनल ओम क्लीम क्रिशन आय नमहर एक ऐसा मंत्र जो हर तरीके की प्रॉब्लम से निकालता है एक ऐसा मंत्र जिसका डेली सर्फ 21 बार भी जाप करेंगे सुबह उठते ही तो आप देखेंगे कि लाइफ में जो भी रुकावटे हैं जो भी चीजे दूर हो जाएंगी अगर आपको डर है किसी भी चीज का डर है इन सिक्योरिटी फील होती है अपने फ्यूचर का डर है या अपने करियर को लेके कोई डर है या आपको ऐसे लगता है कि कोई आपका शत्रू है जो आपको तंग कर रहा है, इन सब चीजों से आपको छुटकारा मिल जाएगा, इसके साथ आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी, आपको confidence मिलेगा, हिम्मत मिलेगी, इस दुनिया में आगे बढ़ने के लिए भगवान हिम्मत देंगे, हमेशा आपके साथ खड़े रहेंगे, बड़ी से बड़ी problem भी हो, चाहे जितनी बड़ी problem हो, सारी problems दूर कर देंगे, वो मंत्र कौन सा है, भगवान श्री कृष्न का बहुत जादा चमतकारी मंत्र है, श्री कृष्न गोविंद हरे मुरारी हे नाथ नारायन वासु देवा, श्री कृष्न गोविंद ह इस मंत्र का सिर्फ 21 बार अगर आप बेली जाप करेंगे तो आप देखेंगी कि लाइफ में कितनी जल्दी पॉजिटिविटी आ रही है सारे काम बन रहे हैं आप चाहे कोई भी काम करते हो कुछ भी करते हो आपको हर काम में सफलता मिलेगी करियर में आपको ग्रोथ मिलेगी लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी लाइफ में हैपिनेस आएगी और आपको ये फील होगा कि भगवान हर कदम पे आपके साथ खड़े हैं हर प्रॉब्लम से आपको निकाल रहे हैं और प्रॉब्लम को पास आने ही नहीं दे रहें लाइफ में इतनी जल्दी कंछिविश्ण के नामों का वर्णन किया गया है जिनको सुनके भगवान श्री क्रस्थ और ब्गवान श्री हरी विश्णू बहुत जलदी प्रसन हो जाते हैं प्रलाद ने भी इसी मंत्र का जाब किया था जब उनके पिता फिरने कश्रप ने उनको शेर के पिंजरे में डाल दिया था इसी मंत्र का जाब किया था जब भगवान विश्नु ने उनकी जान बचाई थी उनकी रक्षा की थी बहुत जादा चमतकारी मंत्र है भ में भी कर सकते हैं सिर्फ 21 बार जाब करना है और 21 बार जाब करने से भी आपको इतनी positivity फील होगी life में कि जैसे कि आपको लगेगा कि life बहुत जादा happy हो गई है कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि life इतनी जल्दी बदल जाएगी इतने जादा इसके effective changes आपको फील होंगे बहुत जल्दी life में positivity आती है जिनको भी ये suggest किया है सबने इसके positive reviews ही बताए है कि हमारी life में बहुत जल्दी happiness आगई लड़ाई जगड़े होने बन दो गए अगर husband wife में लड़ाई जगड़े होते हैं या घर में नहीं बनती बहुत जादा कलेश है इस मंत्र का daily job करने से सुन भी सकते हैं सुनने से भी काम बनेगा तो इस मंत्र को daily चाहे सुने चाहे इसका जगड़े घर के लड़ाई जगड़े भी बन दो जाएगे सुख सम्रिद्धी आने लग जाएगी घर में positivity आने लगेगी आपके पास पैसे आने लगेंगे और पैसे टिकेंगे भी घर में ठीक है सारी negativity दूर हो जाएगी life से अगर आपको career में बहुत जादा struggle करना पड़ता है तो career में भी आपको growth मिलेगी और अगर आप student है आप किसी exam की त्यारी कर रहे है तो उसमें भी आपको बहुत जादा ये mantra help करेगा आपको concentrate करने में help करेगा ठीक है अगर आपको पढ़ाई में मन नहीं लगता 21 बार आप इस mantra का जाब करिए जब भी आप पढ़ाई start करते है उससे पहले फिर आप उसके बाद आप पढ़ेंगे उसके बाद आप याद करेंगे जो भी याद करेंगे आपको याद रहेगा ठीक है बिल्कुल भी nervousness नहीं होगी बहुत जादा effective है घर में जगड़े हो चाहे कुछ भी problem है health अगर ठीक नहीं रहती अगर आपको लगता है कि घर में किसे इंसान की health ठीक नहीं है हमारे family member की health ठीक नहीं रहती आप बहुत जादा परिशान रहते हो उनको इस मंतर का जाब करने के लिए बोले या उनको बोले कि आप सुन ले बस सुनने से भी उनके health में सुधाराना शुरू हो जाएगा बहुत जादा effective है तो ये आज से ही start करके देखी और मैं चाहती हूँ कि आप start करो और फिर इसके result देखो अगर आप किसी और भी मंतर का जाब कर रहे हो तो इसके साथ-साद भी आप इसको कर सकते हैं कुछ ऐसी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है चाहे आप Own Clean Krushna नम्हों का जाब करते हैrove चाहे आप किसी भी मंतर का अगर आप बेली जाब करते हैं तो उसके बाद इस मंत्र का भी आप 21 बार भी जाब कर लेंगे तो आप देखेंगे कि काम कितनी एजिली बन रहे हैं बहुत जादे एफेक्टिव है करके देखियों और फिर मुझे जरूर बताईए आपको इसके क्या बेनिफिट्स मिलें मिलते नेक्स्ट वीडियो में टेक केर